नहीं दोस्तों, स्वागत है आप सभी के इस वीडियो में। आइए इस वीडियो में हम बात करते हैं मैकाले मिनट यानी कि मैकाले का विवरण पत्र। दोस्तों ये थर्ड क्लास होने वाली है। इसके पहले में तो हमने केवल इंट्रोडक्शन देखा था, दूसरे वीडियो में हमने जाना था अठारह सौ तेरह का आज्ञा पत्र और प्राच्य पश्चात विवाद, और उसी से जुड़ा हुआ ये टॉपिक है मैकाले मिनट। तो मैकाले मिनट को, मैकाले विवरण को बिल्कुल बेसिक से जानेंगे और एंड तक जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं मैकाले मिनट को कि मैकाले ने विवरण पत्र में क्या कहा था, क्यों कहा था, इसका क्या प्रभाव पड़ा भारतीय शिक्षा के जगत में। और एक और चीज़ याद रखिए, अगर कभी पूछता है किसी कॉम्पिटिशन एग्जाम्स में कि भारत में अंग्रेजी शिक्षा के जनक, father of English education in India, तो इन्हीं मैकाले को कहा जाता है। यही वो महोदय हैं, लोग अलग-अलग तरीके से इनको देखते हैं। अंग्रेजी शिक्षा के जनक भारत में मैकाले को कहा जाता है। चलिए, मैकाले का विवरण पत्र अठारह सौ पैंतीस, अठारह सौ पैंतीस थोड़ी सी हम इसकी अगर हिस्ट्री को जान लें कि इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी तो वो ज़्यादा समझ में आएगा। आपको पता है अठारह सौ तेरह यानी कि अंग्रेज़ों का शासन है, अंग्रेज की हुकूमत है इंडिया में। उस समय इंडिया में काम करती थी कंपनी ईस्ट इंडिया कंपनी। तो जब इंडिया में ईस्ट इंडिया कंपनी काम करती थी ना, तो उसको लाइसेंस ब्रिटिश पार्लियामेंट से मिलता था, तो जिसको हर बीस साल पे रिन्यू करना पड़ता था। तो अठारह सौ तेरह में, कब बाबू, अठारह सौ तेरह में इसको रिन्यू करने का, ईस्ट इंडिया कंपनी के लाइसेंस को रिन्यू करने का समय था। उस समय जो आज्ञा पत्र आया था उसे अठारह सौ तेरह का आज्ञा पत्र कहते हैं। और उसमें एक नई धारा, धारा तैंतालीस जोड़ी गई थी। कौन सी धारा? तैंतालीस जोड़ी गई थी, ठीक है। धारा सौ तैंतालीस में दो शब्द लिखे गए थे कि कंपनी जो है भारत में भारतीय विद्वानों के लिए और भारतीय साहित्य के लिए कम से कम एक लाख रुपए प्रति वर्ष खर्च करेगी। तो इन्हीं दो शब्दों के लिए, भारतीय विद्वान और भारतीय साहित्य। कुछ लोगों को लगा कि भारतीय विद्वान का मतलब वो लोग जो हिंदी, संस्कृत और अरबी की की जानकारी रखते हैं, इस विषय में विद्वान हैं, उन पे केवल खर्चा होगा। तो कुछ लोगों का मानना था कि नहीं, अंग्रेजी शिक्षा पे खर्चा होगा। ठीक ठीक वैसे ही साहित्य की बात में लोगों को लगा कि भारतीय साहित्य पे खर्चा होगा, कुछ लोगों को लगा कि नहीं, अंग्रेजी साहित्य पे खर्चा होगा। तो इसी पे लेकर विवाद हो गया, जिस विवाद को कहते हैं प्राच्य पश्चात विवाद। यह विवाद बढ़ता चला गया, बढ़ता चला गया। बात आ गई दोस्तों अठारह सौ पैंतीस तक। उस समय तक यह हल नहीं हुआ था। तो इसी को हल करने के लिए मैकाले जो थे बहुत कानून के बहुत बड़े जानकार थे। तो मैकाले से उस समय के तत्कालीन गवर्नर जो थे लॉर्ड बेटिंग, बेटिंग ने कहा था कि ऐसा है मैकाले, आप इस मामले को सुलझाइए और आप बताइए कि जो एक लाख रुपए को ब्रिटिश पार्लियामेंट ने कहा है खर्च करने के लिए, तो उसे हम कहाँ खर्च करेंगे, भारतीय भाषाओं के साहित्य पे कि अंग्रेजी के साहित्य पे। और इसी विवाद को हम प्राच्य पश्चात विवाद कहते हैं। उसी को हल करने के लिए मैकाले जी ने अपना विवरण पत्र जारी किया था, ठीक है। मुझे लगता है कि यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है, समझ में आ गया। अब आइए चलते हैं मैकाले के बारे में। बहुत ही आसान से शब्दों में लिखने की कोशिश की गई है और उतना ही लिखने की कोशिश करिए जितना आप एग्जाम में लिख पाएँ। कोशिश करिएगा समझने का, जो शब्द समझ याद रह जाता है उन शब्दों को एग्जाम पेपर में लिख दीजिएगा, बट कोशिश करिएगा इसको समझने का। तो देखिए, मैकाले का विवरण पत्र अठारह सौ पैंतीस आपने हेडिंग डाल दिया।
दस जून अठारह सौ चौंतीस को लॉर्ड मैकाले ने गवर्नर जनरल की काउंसिलिंग के कानूनी सदस्य के रूप में भारत में पदार्पण किया, भारत में आए। ठीक है, उस समय प्राच्य पश्चात विवाद उग्रतम रूप धारण कर चुका था। प्राच्य पश्चात विवाद I hope कि आपको समझ में आ रहा होगा। वही जो दो गुट बने थे, प्राच्यवादी मतलब जो इंडिया के पक्ष में थे, पश्चातवादी जो अंग्रेजी के पक्ष में थे। बैटिंग को विश्वास था कि मैकाले जैसा प्रकंड विद्वान ही इस विवाद को समाप्त कर सकता है। बैटिंग कौन है भाई? लॉर्ड बैटिंग गवर्नर जनरल थे उस समय के। चलिए, इस विचार से उसने मैकाले को बंगाल की लोक शिक्षा समिति का सभापति नियुक्त किया। फिर उसने मैकाले से अठारह सौ तेरह की आज्ञा पत्र की तैंतालीसवीं धारा में अंकित एक लाख रुपए राशि को व्यय करने की विधि और अन्य विवादग्रस्त विषयों के संबंध में कानूनी सलाह देने का अनुरोध किया। जो मैंने बताया कि तैंतालीसवीं धारा में जो एक लाख रुपए थी और जो दो शब्द भारतीय विद्वान और भारतीय साहित्य का, का मसला था, उसको हल करने का करने के लिए कानूनी सलाह मांगा। किसने? बैटिंग ने मांगा। किससे? मैकाले से मांगा। तो मैकाले ने उसको हल करते हुए अपना विवरण पत्र जारी किया। मैकाले ने क्या कहा, देखिए बहुत अच्छे शब्दों में लिखा गया। मैकाले ने तो सबसे पहले भाई उक्त धाराओं के दोनों दलों के बातों को, दोनों दलों जो भी दो दल थे उनकी बातों को, उनके वक्तव्य को सूक्ष्म अध्ययन किया। तदुपरांत उसके उपरांत तर्कपूर्ण भाषा में अपनी सलाह को अपने प्रसिद्ध विवरण पत्र में लेखबंद करके दो फरवरी अठारह सौ पैंतीस को बैटिंग के पास भेज दिया। मैकाले के अब देखिए मैकाले ने सबसे पहले क्या किया कि इन दोनों लोगों की बातों को ध्यान से सुना और दो फरवरी अठारह सौ पैंतीस को अपना विवरण बैटिंग के पास भेज दिया। अब बैटिंग उसने अपने विवरण में क्या कहा, इसमें देखिए दो प्रकार के अंश थे। पहला अंश था कि धारा तैंतालीसवीं की व्याख्या। अब धारा तैंतालीस की व्याख्या करते हुए मैकाले ने अपने विवरण पत्र में कहा कि एक लाख की जो धनराशि है उसको व्यय करने के लिए सरकार पे कोई प्रतिबंध नहीं है, सरकार अपनी मर्जी से इसको खर्च कर सकती है। वह धनराशि अपनी इच्छा अनुसार किसी प्रकार व्यय कर सकती है। ठीक है, साहित्य शब्द के अंतर्गत केवल अरबी और संस्कृत साहित्य नहीं अपितु अंग्रेजी साहित्य भी सम्मिलित किया जा सकता है। मैकाले ने कहा कि ऐसा साहित्य का मतलब ऐसा नहीं कि केवल संस्कृत और अरबिक नहीं, आप इसको अंग्रेजी साहित्य भी शामिल कर सकते हैं। भारतीय विद्वान, मुसलमान मौलवी एवं संस्कृत के पंडित के अलावा अंग्रेजी भाषा के साहित्य विद्वान हो सकते हैं। उसने कहा कि जब जो भारतीय साहित्य का बात किया गया है उसमें अंग्रेजी साहित्य भी शामिल हो सकता है और भारतीय विद्वान में अंग्रेजी विद्वान भी शामिल हो सकते हैं। मैकाले ने ये अपना विवरण पत्र में बता दिया। उसके बाद अंग्रेजी के पक्ष में उसने तर्क क्या दिया, या ध्यान सुनिएगा, मैकाले अंग्रेज के बहुत बड़ा सब समर्थक था और वास्तव में भारतीय साहित्य को उसी ने खराब किया था, भारतीय शिक्षा व्यवस्था को उसी ने खराब किया था। भारतीय भाषा को निरार्थक सिद्ध करने के पश्चात, मतलब भारतीय भाषाओं का निरार्थक सिद्ध करने के पश्चात अरबी, फारसी और संस्कृत भाषाओं की तुलना में अंग्रेजी को कहीं अधिक उच्च स्थान देते हुए लिखा। किसने लिखा? मैकाले ने लिखा। कहा कि यूरोप की जो पुस्तकालय है, यूरोप की जो लाइब्रेरी की अलमारी का एक सेल होता है ना, जो लाइब्रेरी में एक सेल होता है, भारत का संपूर्ण अरब साहित्य से कम नहीं है। मतलब यूरोप की लाइब्रेरी का एक सेल जो जिसमें किताबें रखी जाती हैं, वो केवल एक सेल भारत की संपूर्ण संपूर्ण साहित्य से कम नहीं है। कि कैसे तुलना कर दिया था। कहीं कहीं ऐसा लिख देता है कि भारत की संपूर्ण साहित्य उस अंग्रेजी के एक सेल्फ के बराबर नहीं है, ऐसा भी लिखता है। तो ऐसा मैकाले ने भारत की भाषाओं को हीन भाव से देखा और अंग्रेजी के पक्ष में उसने तर्क दे दिए। इस प्रकार अरबी, फारसी और संस्कृत के अध्ययन क्षेत्र से बाहर निकालकर मैकाले ने अंग्रेजी को उनकी अपेक्षा अधिक समृद्ध बताया और उसके अध्ययन के पक्ष में निम्नलिखित तर्क दिए। और उसने तर्क दिया, बैटिंग को जो विवरण पत्र दिया था उसमें कहा था कि मैं इसलिए अंग्रेजी पे आपको पैसा खर्च करने के लिए कहता हूँ, ज़रा ध्यान से सुनिए। अरबी और संस्कृत की तुलना में अंग्रेजी कहीं अधिक उपयोगी है, व्यवहारिक है, क्योंकि ये नवीन ज्ञान की कुंजी है। ये मैकाले ने कहा था उस विवरण पत्र में। जिस प्रकार लैटिन एवं यूनानी भाषाओं से इंग्लैंड और पश्चिम यूरोपों की भाषाओं के रूप में पुनरुत्थान हुआ, उसी प्रकार अंग्रेज में अंग्रेजी से भारत में होगा। ठीक है, अंग्रेजी देश के शासकों की भाषा है। अच्छा, उनके शासकों की भाषा है। भारत के उच्च वर्ग में बोली जाती है। जो भी भारत में उच्च वर्ग थे, पढ़े लिखे थे, जो बाबू वर्ग थे, वो अंग्रेजी बोलते थे। इसीलिए समुद्री व्यापार की भाषा बन सकती है। अगर भारत से कोई व्यापार करता है तो अंग्रेजी में ट्रेड कर सकता है। इसीलिए उसने कहा था कि अंग्रेजी पर पैसे खर्च करिए। भारतीय वासियों अरब और संस्कृत की शिक्षा की अपेक्षा अंग्रेजी की शिक्षा के लिए अधिक इच्छुक हैं। उसने कहा था कि भारत के जो लोग हैं ना, वो संस्कृति और अरबिक से ज़्यादा अंग्रेजी के लिए इच्छुक हैं। भारतवासियों को अंग्रेजी का अच्छा विद्वान बनाया जा सकता है और हमारे प्रयास इसी दिशा में होना चाहिए। और लास्ट में जो कहा था वो ध्यान से सुनिएगा। अंग्रेजी शिक्षा द्वारा देश में ऐसे वर्ग का निर्माण किया जा सकता है जो रंग और रक्त और रंग से भले ही भारतीय होंगे पर रुचि और नैतिकता से विद्वान अंग्रेज होंगे। मतलब अंग्रेजी भाषा से हम भारत में ऐसे लोगों का निर्माण कर सकते हैं जो रंग और रूप से तो, तो भारतीय होंगे, लेकिन नैतिकता से और इंटरनली वो क्या होंगे, अंग्रेज की तरह होंगे। और इस तर्क के साथ उसने बैटिंग को दे दिया और बैटिंग ने अंग्रेजी शिक्षा पर पैसा खर्च करने के लिए कह दी कि इसका ज़्यादा से ज़्यादा रकम अंग्रेजी शिक्षा पे खर्च हो। हालांकि विवाद और बढ़ता गया, बाद में इसको पुराना दोबारा हल किया गया था, लेकिन फिलहाल हम मैकाले को पढ़ रहे हैं तो मैकाले ने ये चीज़ें भेज दी। लास्ट पॉइंट आप लिख सकते हैं कि मैकाले के विवरण पत्र से क्या प्रभाव पड़ा भारतीय शिक्षा में, जरा इसको देख लीजिए। मैकाले के विवरण पत्र अठारह सौ पैंतीस की तत्कालीन प्रभाव यह हुआ कि कंपनी ने इसके सुझावों के आधार पर अपनी शिक्षा नीति की घोषणा कर दी। मैकाले के विवरण पत्र अठारह सौ पैंतीस का भारतीय शिक्षा के तत्कालीन प्रभाव निम्नलिखित है। कुछ तत्कालीन प्रभाव पड़े। तत्कालीन प्रभाव क्या पड़ सकते हैं? अंग्रेजी विद्यालय खुलने लगे, अंग्रेजी माध्यम की स्कूल और महाविद्यालय खुलने शुरू हो गए। इसकी नींव इतनी मजबूत थी कि इनका विकास बहुत तेजी से हुआ। यह शिक्षा प्रणाली हमारे देश के मूल प्रणाली बन गई। अंग्रेजी मीडियम क्या मूल प्रणाली बन गई, वास्तव में अभी भी है। आज भी हमारी शिक्षा इसी माध्यम पर आधारित है।
बात तो सही है। अंग्रेजी को सरकारी कार्यों की भाषा घोषित कर दिया गया, ठीक है, सारे कामकाज अंग्रेजी में होने लगे। मैकाले ने अंग्रेजी भाषा के पक्ष में इतने ठोस सुझाव दिए कि अंग्रेजी भाषा का महत्व बढ़ गया, सारे लोग अंग्रेजी की तरफ जाने लगे। सरकार ने आदेश पत्र जारी किया जिसमें निर्देश दिया गया कि सरकारी नौकरी में अंग्रेजी का ज्ञान रखने वालों को वरीयता दी जाएगी, और उस समय केवल वरीयता दी गई, जबकि वर्तमान में सरकारी नौकरी के लिए अंग्रेजी भाषा का ज्ञान होना अनिवार्य बन गया है। तो देखिए उस समय जो अंग्रेजी जानते थे उनको प्रेफरेंस मिलने लगा, और आज दोस्तों इंग्लिश मस्ट हो गया है। देखो आज का जो इंग्लिश मस्ट है वो गुलामी के लिए नहीं है, हमें दूसरों से समझ, जैसे मान लो कि हमें दुश्मन की काट समझनी हो, अगर हमें दुश्मन का वार समझना हो तो दुश्मन के हथियारों को पढ़ना पड़ेगा। तो इस उद्देश्य से आज हम अंग्रेजी पढ़ते हैं। पहले क्या था, पहले हिंदी को हीन भावना करके अंग्रेजी अंग्रेजों ने हमें पढ़ाया था, लेकिन अब क्या है, हम हिंदी की महत्व समझते हैं, हिंदी की इज्जत करते हैं, उसके बावजूद भी हम अंग्रेजी सीखते हैं, अंग्रेजी भी पढ़ते हैं। लेकिन सम्मान अपनी क्षेत्रीय भाषा का सम्मान हमेशा है, चाहे कोई कोई भी भाषा हो, चाहे भोजपुरी हो, चाहे मैथिली हो, गुजराती, बंगाली, आसामीज, सबको अपनी भाषा का सम्मान है। हालांकि वो अंग्रेजी पढ़ते हैं लेकिन अपनी भाषा का सम्मान है। चलिए तो दोस्तों ये टोटल कंप्लीट हो गया मैकाले का विवरण पत्र। मैंने आपको शुरू में कहा था कि उतना ही बताया, उतना ही नोट्स दिया जाएगा जितना कि आप लिख सकते हैं, और वास्तव में आपको पूरा कॉन्सेप्ट यहाँ पे समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि अंग्रेजी भाषा में अंग्रेजी भाषा में यहाँ पे ज़्यादा पैसे खर्च करने लगे, ज़्यादा पैसा खर्च होने, ठीक है। तो फिर इसके बाद एक अगला टॉपिक आता है वुड का घोषणा पत्र, ठीक है। चूँकि पहले ही इतना सारा विवाद हो चुका था तो अगली बार एक और टॉपिक आप ही के आप ही के सिलेबस में है, वो है वुड का घोषणा पत्र। तो जब वुड ने घोषणा पत्र दिया उसमें उन्होंने अच्छा सा घोषणा पत्र दिया था, उसमें बताया था कि पहले भाषाएं क्षेत्रीय भाषा में होंगी, उसके बाद अंग्रेजी में होगा। तो वो एक अच्छा टॉपिक है वुड का घोषणा पत्र, जिसे हम अगले वीडियो में पढ़ेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। मैं आशा करता हूँ कि मैकाले का विवरण पत्र आपको समझ में आ गया होगा। क्या क्या पढ़ा आपने एक बार ध्यान से देख लीजिए। मैं मैकाले भारत में कब आए थे, ठीक है। मैकाले ने भारत का विवरण पत्र कब दिया था, अठारह मैकाले ने अठारह सौ पैंतीस को दिया था, दो फरवरी को, राइट। क्यों दिया था? प्राच्य पश्चात विवाद के जो दो मामले थे उसको समझाने के लिए। पहला क्या था, धारा इकतालीस की व्याख्या करना और एक लाख रुपए को कि मैं जो दो शब्द लिखे थे भारतीय साहित्य और भारतीय विद्वान, उनकी व्याख्या करना। उन्होंने व्याख्या करते हुए क्या बताया कि भारतीय साहित्य में केवल अंग्रेजी और संस्कृत के साहित्य नहीं आएंगे, जबकि सॉरी केवल आ, हिंदी और संस्कृत के नहीं आएंगे, अंग्रेजी साहित्य भी शामिल है। और भारतीय विद्वान में केवल हिंदी और संस्कृत नहीं आएंगे, अंग्रेजी विद्वान भी शामिल है। और इसलिए अंग्रेजी के पक्ष में तर्क देते हुए उन्होंने कह दिया था कि अंग्रेजी क्या है भाई, बहुत अच्छी भाषा है, और अंग्रेजों यूरोप की एक लाइब्रेरी का सेल्फ भारत के साहित्य के बराबर है। और फिर उन्होंने अंग्रेजी के पक्ष में निम्न तर्क दिए और उससे भारत की शिक्षा पर क्या प्रभाव पड़ा। ये बहुत ही अच्छा टॉपिक, एक, एक शॉर्ट एंड गुड टॉपिक आपको मिल गया एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। कॉन्सेप्ट भी आपको समझ में आ गया होगा, जो थोड़े बहुत वर्ड हैं उसको आप समझ लीजिएगा।
फिलहाल इस वीडियो में इतना है दोस्तों। इसकी पूरी पीडीएफ मैं अपने व्हाट्सएप ग्रुप पे भेज दूंगा। और बहुत शुक्रिया, मुझे लास्ट टाइम कुछ लोगों ने अपने हैंडमेड नोट्स भेजा था, मैं उसकी वीडियो तुरंत बना देता हूँ। मुझे बहुत खुशी होगी अगर आप मुझे इसका वीडियो, इसका नोट्स आप खुद से बना के अगर भेजेंगे, मैकाले का विवरण पत्र मुझे व्हाट्सएप पे भेजेंगे, मुझे बहुत खुशी होगी। दोस्तों डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, ये मेरी इंस्टाग्राम की अकाउंट है, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। पीडीएफ अगर आप तक नहीं पहुंच पाई है तो वहाँ पे मैसेज कर सकते हैं, बिल्कुल फ्री में आपको वहाँ पे पीडीएफ दे दूंगा हंड्रेड एंड वन परसेंट। कभी कभी रिप्लाई थोड़ी लेट हो जाती है, sorry for that, but I will definitely reply you. So इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। एक चीज़ मैंने जो कभी अभी इस वीडियो में नहीं कहा, लास्ट में कहता हूँ, वो ये है दोस्तों, पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा, नहीं जुड़े तो सब चैनल से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।